हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, bitcoin और cryptocurrency market लगातार हमें कंफ्यूज कर रही है और कल रात को तो bitcoin साठ हज़ार डॉलर के नीचे खिसक गया था। यहाँ पर अभी जो है रिकवर करते हुए सिक्सटी टू थाउजेंड डॉलर्स के आसपास bitcoin का प्राइस चल रहा है। लेकिन जिस हिसाब से यहाँ पे कंफ्यूजन की स्थिति है, उस हिसाब से यहाँ पे लोगों के अंदर पैनिक भी बना हुआ है कि यहाँ से क्या होगा। तो bitcoin का क्या लगता है, कहाँ सपोर्ट है, कहाँ पे ये रिकवरी कर सकता है और यहाँ से ओवरऑल cryptocurrency market का क्या लगता है, वो इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। और साथ के साथ में इम्पॉर्टेंट बात यहाँ करेंगे, क्योंकि हर इंडियन यूज़र्स ज़्यादातर सब ने कभी ना कभी Binance का नाम ज़रूर सुना होगा, उनकी वेबसाइट को देखा होगा या Binance के एक्सचेंज को वो यूज़ करते थे। लेकिन जनवरी से जब से एफ आई यू कंप्लायंस की वजह से वेबसाइट ब्लॉक हुई या उनके एप्लीकेशन ब्लॉक हुए, तब से हर कोई सवाल पूछ रहा था कि यहाँ पे Binance कब यहाँ पर India के अंदर आ सकता है। तो एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जो हर कोई इंतज़ार कर रहा था बेसब्री से कि Binance कब आ सकता है, उस बारे में आपको बताऊंगा। और यहाँ पर हम कुछ कॉइन्स के बारे में भी शेयर करेंगे कि आने वाले दिनों के अंदर उनका क्या लगता है। तो दोस्तों, बहुत कुछ है वीडियो के अंदर, उम्मीद करूंगा हर बार की तरह आपको कंटेंट अच्छा लगेगा। मैं ट्रैवल कर रहा हूं, लेकिन जब भी मौका मिल रहा है मैं आपका यहाँ पे अपडेट करने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आपको लगता है हम हमेशा आपका साथ देते हैं, आपका सपोर्ट कर रहे हैं, तो हमारी वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारी फैमिली का हिस्सा बनना बिल्कुल ना भूलिए। ट्विटर Telegram को भी फॉलो कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया हुआ है, और शेयर ज़रूर करिएगा वीडियो को। तो दोस्तों, सबसे पहले bitcoin को लेके बात करते हैं, फिर Binance से रिलेटेड थोड़ा सा सब्र रखो। मुझे पता है हर कोई Binance से रिलेटेड ही बात करना चाहता है, तो चलो आपका दिल खुश करने के लिए सबसे पहले Binance की मैं बात यहाँ पे कर लेता हूँ, क्योंकि छोटी मोटी जो है वो न्यूज़ नहीं है। और इकोनॉमिक टाइम्स के हवाले से जो अपडेट निकल के आ रही है, कहीं ना कहीं एक बड़ी राहत की खबर हमें यहाँ दिखती है। जो भी इंडियन Exchanges को लेके थोड़ा परेशान थे, ना लिक्विडिटी मिलती थी और कई लोगों का जो एक्सचेंज पे अकाउंट था, तो यहाँ पे जो अभी latest update निकल के आ रही है कि Binance जिसको बैन कर दिया था नॉन कंप्लायंस की वजह से एफआईयू ने यहाँ पर, और उसके साथ में आठ Exchanges को, तो अभी दो बिलियन फाइन ऑफिशियल्स का कहना है यहाँ पर। अभी वो भी गुप्त स्रोत जो है, कोई Binance की तरफ से स्टेटमेंट नहीं है, लेकिन जो ऑफिशियल्स हैं कुछ उनका कहना है, इकोनॉमिक टाइम्स के हवाले से ये न्यूज़ निकल के आ रही है कि वो जो है यहाँ पर रिटर्न कर रहा है, वापस जल्दी आता दिख सकता है, क्योंकि कूकॉइन ने कर दिया है। तो आपको लग रहा था, उम्मीद तो हर किसी को थी कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर या कुछ महीनों के अंदर Binance भी ऐसा कर सकता है। तो Binance जो है पेनल्टी दो मिलियन डॉलर की पेनल्टी के साथ में यहाँ पे दोबारा एंट्री कर रहा है India के अंदर। और यहाँ पर दो बिलियन डॉलर की जब बात कर रहे हैं, दो मिलियन, वो कंफर्म नहीं है कि वो देगा कि नहीं देगा, लेकिन न्यूज़ के अंदर ये निकल के आया है, ठीक है। और यहाँ पर और जो इम्पोर्टेंट बात है कि Binance will comply with all the laws, जो, जो भी, जो भी आपके एफ आई यू कंप्लायंस जो चाहिए, जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के जो लॉज होंगे उसको कंप्लाई करेगा। साथ के साथ वर्चुअल डिजिटल एसेट जिसको हम cryptocurrency कहते हैं उसके साथ भी वो यहाँ पे कंप्लाई करेगा। crypto यानी कि वीडीए देगा, यानी कि तीस परसेंट टैक्स की आपकी लाइबिलिटी वहाँ बनती है। ऑब्वियसली वैसे भी बनती है, अगर आप ना देते अलग बात थी, लेकिन इंडियन एक्सचेंज हो या कहीं पे भी आप ट्रेड कर रहे हो वहाँ पे आपकी लाइबिलिटी बनती है तीस परसेंट टैक्स प्रॉफिट पे, और अगर लॉस होगा तो उसकी कोई सुनवाई नहीं। लेकिन यहाँ पर अगर एक परसेंट टी डी एस की बात करें जैसे कुकॉइन ने करा है, तो ऐसे ही अब आने वाले दिनों के अंदर Binance भी यहाँ करता दिख सकता है। डेट कब होगा ये अभी कोई कंफर्म नहीं है, लेकिन जिस हिसाब से स्टोरी या न्यूज़ निकल के आई है ऐसा लगता है जल्दी या आने वाले एक डेढ़ महीने के अंदर आपको ये सारी अनाउंसमेंट होते दिख सकती है। अब सबसे बड़ा सवाल निकल के आता है, क्या पुराना डाटा शेयर करेगा कि नहीं करेगा, उसकी कोई अपडेट नहीं है। कुकॉइन का तो ये था कि उनकी, उन्होंने बोला पुराना जो डाटा है हमने तो कोई शेयर नहीं किया, अब आने वाले टाइम के अंदर Binance करेगा कि नहीं करेगा वो आने वाले दिनों में पता चली जाएगा। लेकिन जो इम्पोर्टेंट बात यहाँ पर समझने की है कि जल्दी ही Binance पे, क्योंकि सब जो बात करते थे लिक्विडिटी की, आने वाले दिनों के अंदर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी कि Binance जैसा एक्सचेंज आएगा तो यहाँ पे ट्रेडिंग के लिए एक तो प्राइस डिफरेंस का गैप कम होगा और साथ के साथ में एक परसेंट जो टीडीएस है या जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस है उसको फॉलो करते हुए दिखेगा और फिर आपको अल्टीमेटली Binance पे यहाँ ट्रेड करते दिखोगे। और कुकॉइन ने जैसा किया एक परसेंट टी डी एस वो लगाना शुरू कर दिया दस अप्रैल से, और उसके बाद उसकी जो एप्लीकेशन है वेबसाइट दोबारा चालू होने लगी, तो ये भी आपको जल्दी होते दिख सकती है। जो भी डेवलपमेंट होगी इस चीज़ को लेके हम आने वाले दिनों के अंदर आपको करने की कोशिश करेंगे। हम भी कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे Binance की टीम से, क्या स्टेटमेंट निकल के आती है। और इन सारी अपडेट के लिए हमारे आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। जो भी अपडेट होएगी हम फटाक से करने की कोशिश करेंगे। इन्होंने इकोनॉमिक टाइम्स का ये आर्टिकल सुबह सुबह का है और मुझे लगा मेरे भाई बहन को न्यूज़ वेट कर रहे होंगे तो सबसे पहले उनको यहाँ करने की कोशिश करूँ। तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि जब भी अपडेट आए वो मैं यहाँ करने की कोशिश करूँ। अब आप मुझे बताइए, क्या Binance के आने से आपको टेंशन हो रही है? क्योंकि कुकॉइन की अगर मैं बात करता हूँ, उन्होंने पुराना डाटा शेयर नहीं किया था, लेकिन उन्होंने कहा है कि कोर्ट का ऑर्डर होगा तो हम जो डाटा वो मांगेंगे वो शेयर करेंगे। अब Binance का क्या निकल के आता है वो आने वाले दिनों के अंदर यहाँ पे जो भी अपडेट आएगी मैं करने की कोशिश करूँगा। अब इसके अलावा अगर मैं bitcoin की बात करता हूँ तो bitcoin के अंदर ओवरऑल चल क्या रहा है। कल रात साठ हज़ार डॉलर से नीचे ये खिसक गया था और सबकी हो गई सिट्टी बिट्टी गुल।
क्योंकि साठ हज़ार डॉलर तो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। और यहाँ पर इसके पीछे का रीज़न क्या है? इसके पीछे के एक दो रीज़न निकल के आ रहे हैं कि एक तो ईरान इसराइल की वॉर, अब ये निकल के आ रहा है कि हो सकता है इसराइल जो है रिटेलिएट करने का प्लान कर रहा है, कुछ एक्शन ले सकता है। अगर ऐसा कुछ होता है तो ये मैटर और एस्केलेट होगा और ग्लोबल टेंशन बढ़ेगी। इस वजह से कहीं ना कहीं ये एंटिसिपेट किया जा रहा है। दूसरा रीज़न बोला जा रहा है सीपीआई का जो डाटा बढ़ के निकल के आया तो हो सकता है इंटरेस्ट रेट हाइक या इंटरेस्ट रेट कम ना करें। पहले जो एंटिसिपेट किया जा रहा था कि एक दो महीने के अंदर इंटरेस्ट रेट कम होता दिखेगा, अगर वो नहीं होता है तो कहीं ना कहीं उससे भी ओवरऑल ग्लोबल सिचुएशन ख़राब होती है और ख़ासकर स्टॉक मार्केट और cryptocurrency को पे उसका इम्पैक्ट पड़ता है। और तीसरी जो न्यूज़ है जिसकी वजह से है, क्योंकि यहाँ पर bitcoin ईटीएफ की बात करते हैं, ब्लैक रॉक तो थोड़ा बहुत कर रहा है और पिछले अगर आप तीन चार दिन से देखते हो लगातार जो है, अगर इनफ्लो की बात करते हैं, ग्रे स्केल की का प्रेशर देखने को मिलता है। आर्क इन्वेस्ट ने भी कुछ यहाँ पे सेलिंग करी है bitcoin की। ओवरऑल देखें पिछले तीन दिनों से चार दिनों से bitcoin का इनफ्लो, इनफ्लो मतलब जो मार्केट के अंदर आना चाहिए था वो जा रहा है, ठीक है, वो नेगेटिव है। नेगेटिव का मतलब ये है। तो एक तरह से bitcoin ईटीएफ का भी यहाँ पे खासकर ग्रे स्केल का सेलिंग प्रेशर है और जो दूसरे ईटीएफ हैं वो बाइंग नहीं कर रहे हैं। लेकिन ओवरऑल देखते हो ग्रे स्केल को हटा के ये सब पाँच साढ़े पाँच लाख bitcoin ऑलरेडी होल्ड कर चुके हैं। हो सकता है bitcoin हाफिंग की वेट हो रही हो कि हाफिंग पे क्या रिएक्शन होता है या जो ग्लोबल सिनारियो चल रहा है उन सब चीज़ों का वेट हो रहा हो कि भैया कोई डेवलपमेंट होगी तो आगे हम कुछ करें। अब हो होने को तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन हमें हर चीज़ के लिए तैयार यहाँ रहना चाहिए। लेकिन जो इम्पोर्टेंट बात निकल के आती है कि किस लेवल को हम ढूंढें, किस लेवल पे bitcoin का प्राइस हमें यहाँ पे जो हम लगातार आपसे बोल रहे थे कि यहाँ नहीं टिकता है, तो एक इम्पॉर्टेंट जोन है जहाँ पे bitcoin को टिकना चाहिए। क्या है, क्योंकि बहुत सारे इंपॉर्टेंट यहाँ सपोर्ट हैं, जो है फिबोनाची की ratio 0.786, so day moving average, golden ratio multiplier की वहाँ सपोर्ट थी, ईटीएफ के बायर्स की बाइंग की वहाँ सपोर्ट थी, और बहुत सारे इंडिकेटर्स जो हैं वो वही इशारा कर रहे थे कि 57, 58 या 56 टू 58,000 डॉलर्स का जो जोन है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट बड़ा जोन है जिस पे आपको नज़र रखनी है। अगर वहाँ आए तो बिल्कुल बाइंग बनती है। और ये चीज़ हम लगातार आपको बोल रहे थे कि यहाँ तक आ सकता है बुरे हालात में। अब एक और सिनारियो लोग बोलने लगे हैं कि पचास इक्यावन हज़ार डॉलर भी आ सकता है। अगर हम बुल रन में देखते हैं या हायर हाई देखते हैं, जब भी bitcoin यहाँ से ऊपर पंप करता है तो एक लेवल आता है 21 डे वीक मूविंग एवरेज का, माफ़ कीजिएगा, वो लगातार इसके सपोर्ट बन के आता है, तो वो भी एक इंपॉर्टेंट लेवल है जो कि लगभग fifty one, fifty two thousand dollars के आसपास आता है। और ध्यान रखिएगा, अगर हम कॉस्टिंग की बात करते हैं, अभी पच्चीस से तीस हज़ार डॉलर bitcoin को बनाने में लगते हैं और फिर जो है 51,000 हाफिंग के बाद लगेगा, फिफ्टी पचास हज़ार डॉलर के आसपास की कॉस्टिंग होगी।
तो ओवरऑल एक वो भी इम्पॉर्टेंट जोन है साइकोलॉजिकल, जो हो सकता है अगर बड़े पिक्चर में देखें और हालात बुरे होते हैं तो वो टेस्ट कर सकता है। लेकिन यहाँ पे साठ हज़ार डॉलर फिलहाल के लिए एक सपोर्ट निकल के आई, वहाँ तक आया और उसके बाद बाउंस बैक कर गया। तो ये दो तीन लेवल हैं जिन पे लोग पैनिक में आ सकते हैं कि अगर fifty eight, fifty seven thousand dollars आए, साठ हज़ार डॉलर के नीचे जाए तो वो एक जोन है। और बुरे हालात में twenty one day moving average या अगर माइनर्स की अगर नई जो हाफिंग के बाद जो कॉस्ट निकल के आ सकती है एक bitcoin बनाने की, तो वो level fifty one, fifty thousand dollars आता है। तो ओवरऑल देखते हैं तो ये लेवल्स हैं जिन पे आपको नज़र रखनी है। लेकिन जैसे पचास हज़ार डॉलर एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट है, ऐसे ही साठ हज़ार डॉलर भी एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट है। जब तक इसके ऊपर है या fifty seven, fifty eight thousand dollar से ऊपर है, हमें बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और अब अग-, अगर आप देखते हो दूसरी cryptocurrency जिनको हम ऑल्ट कॉइन्स कहते हैं bitcoin के अलावा, उस, उस वो ऑलरेडी जो जब अभी रिसेंटली जब ये न्यूज़ आई थी इसराइल और ईरान की कॉन्फ्लिक्ट की, जितना नीचे गिरी थी वो वहाँ पे रीटेस्ट करने की कोशिश कर रही है। ऐसा लगता है उतना नहीं गिर रही है जितना bitcoin यहाँ पे अब लगातार गिरता दिख रहा है। तो ये भी एक राहत की खबर है कि ओवरऑल जो मेरे भाई बहन हैं उनको आने वाले दिनों के अंदर bitcoin यहाँ पर bitcoin कंपेयर करते हैं तो ऑल्ट कॉइन्स से वो ज़्यादा नहीं गिर रहे हैं और वो ऑलरेडी इतने गिर चुके थे, वहाँ से रिकवरी दिखा रहे हैं। अगर बुरे हालात होते हैं bitcoin fifty seven, fifty six thousand, fifty eight thousand dollar को टेस्ट करता है तो हो सकता है जो उन्होंने अभी रिसेंटली लो बनाए थे उसको रीटेस्ट करते दिखे। अगर ऐसा होता है तो वो भी एक बाइंग अपॉर्चुनिटी आपके लिए होनी चाहिए। अब जल्दी से नज़र जो है डाल लेते हैं जितने सारे कॉइन्स हैं। बाइन bitcoin की डोमिनेंस तो बढ़ रही है। इथेरियम अभी थ्री थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर चल रहा है, एक entry twenty nine hundred dollars के आसपास मिल जाए तो बनाई जा सकती है, और एक एंट्री तीन हज़ार डॉलर के ऊपर भी अगर थोड़ा सा आप दिलेरी दिखा सको तो बनाई जा सकती है। आने वाले दिनों के अंदर हमें लगता है तैंतीस सौ पचास एक इसके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो सकता है, फिबोनाची की रेशियो है और कुछ मूविंग एवरेज भी आ रही है, लेकिन ये पोटेंशियल रखता है शॉर्ट टू मिड में या हाविंग के बाद एक दो महीने बाद जब बुल रन की एक्चुअल में स्टार्ट होता है, जो एक डेढ़ साल जलवा दिखता है, तो वहाँ पे एक बड़ा खेल आपके लिए हो सकता है। ऐसे ही अगर मैं Dot की बात करता हूँ, साढ़े छः डॉलर के आसपास मिल रहा है, फाइव पॉइंट एट डॉलर अभी तक आने के आ गया था। अगर वहाँ एक रीटेस्ट हो सकता है एक सपोर्ट, क्योंकि पुराना सपोर्ट जोन भी बन गया है और वो लो भी बनाया था रिसेंटली, वो भी एक एंट्री का मौका हो सकता है। Doge coin zero point one five एक डॉलर यहाँ पे बनाई जा सकती है एंट्री, एक जीरो पॉइंट वन डॉलर के आसपास बनाई जा सकती है। Shiba Inu एक तो पच्चीस सौ के नीचे मिल रहा है, वहाँ पे आप एंट्री बना सकते हो, और एक लगभग सत्रह सौ से अट्ठारह सौ के बीच में मिले तो एंट्री बनाई जा सकती है। X R P zero point four two dollar तक पहुँच गया था, अभी zero point four five dollar के नीचे चल रहा है, एक एंट्री यहाँ बनाई जा सकती है। फ्लॉकी की बात करते हैं, Pepe की बात करते हैं, उनको थोड़ा आप अवॉइड भी कर सकते हो, लेकिन <clears throat> ओवरऑल देखते हैं सोलाना 134 जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वहाँ पे ये अभी सपोर्ट बना के रखा हुआ है, एक एंट्री यहाँ बनाई जा सकती है, एक एंट्री सौ डॉलर के आसपास बनाई जा सकती है। अगर मैं बात करता हूँ A D A zero point four five dollar के आसपास चल रहा है, एक एंट्री यहाँ बनाई जा सकती है इसके अंदर भी।
एक और कॉइन पे आप ज़रूर नज़र बना के रखिएगा जिसकी हाइप यहाँ क्रिएट हो रही है और उस प्रोजेक्ट का नाम है Catamoto और टोकन का नाम है कैटा। ये अभी लॉन्च नहीं हुआ है, 19 तारीख को ये यहाँ पे लॉन्च हो रहा है पैनकेक स्वैप पे। और यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात क्या है इस प्रोजेक्ट के बारे में कि 95% जो, जो एलोकेशन है वो ऑलरेडी अनलॉक है और कम्युनिटी के पास है और 5% क्यूएल के पास रहेगी। तो ओवरऑल देखते हैं 100% सप्लाई मार्केट के अंदर होगी कल जब ये यहाँ पे टोकन जनरेशन का होगा या ये लॉन्च होगा या इसकी ट्रेडिंग स्टार्ट होगी। अगर इसके बैकर्स की बात करते हैं, टेनसेट हो गया, ब्लू जिला इसको बैक कर रहे हैं और Binance चेन पे ये प्रोजेक्ट यहाँ पर बना हुआ है। तो एक अगर आप मीम टोकन का देखते हो तो मीम टोकन से बढ़कर ये यहाँ पे हमें लगता है कि है जो इसका नैरेटिव जैसा बन रहा है, तो ऐसा लगता है आने वाले टाइम के अंदर ये भी अच्छा करता दिख सकता है। बाकी अगर ओवरऑल देखते हो एक एप टर्मिनल पे इसका यहाँ पे आईडीओ अभी हुआ था और ओवरऑल देखते हैं तो 100% सप्लाई जो होगी जब लॉन्च होगा ये अनलॉक हो चुकी होगी। और यहाँ पर आप इसके अंदर अगर पार्टिसिपेट करना चाहते हो, इसको ख़रीदना चाहते हो तो यहाँ पर आप मेटामास्क होगा आपका वॉलेट, ट्रस्ट वॉलेट हो गया, तो वहाँ अगर पैनकेक स्वैप पे जाके आप इसको कनेक्ट कर सकते हो, कनेक्ट करके वहाँ पे आप इसको भी ट्रेड कर सकते हो। इसका स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे जो स्क्रीन पे दिख रहा है वो है। और बहुत सारे कॉइन्स जो हैं, कई बार ऐसे प्रोजेक्ट की हाइप होती है तो फेक कॉइन बनने शुरू हो जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा 19 तारीख को ये जो है लॉन्च होएगा और वो 11 A M U T C time को आप ज़रूर नज़र बना के रखिएगा। और ओवरऑल देखते हो तो एक हाइप क्रिएट हो रही है, तो इस कॉइन पे भी ज़रूर नज़र बना के रखिएगा, हो सकता है ये भी आपको एक अच्छा रिटर्न दे के चला जाए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, ट्विटर Telegram को फॉलो कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी से कीजिएगा। बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश कर रहे हैं, उससे भी आप बच पाओगे। अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।